हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से बन के आएगा। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, girl sweater, baby project में यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो इसे सेंटर पैटर्न की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने इसे स्टार्ट करा है, इस तरह से ये पट्टी जो है इसकी लेफ़्ट साइड में बना के इसे सेंटर डिज़ाइन की तरह यूज़ कर सकते हो। बाकी का sweater प्लेन रहेगा और ये सेंटर में आ जाएगा आपके डिज़ाइन। या फिर आप इसी को दोबारा रिपीट करते हुए पूरे sweater में भी बना सकते हो। आप इसे cardigan में यूज़ कर सकते हो। बॉर्डर बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसे रो वन से ही आप इसे बॉर्डर की तरह यूज़ करें। इस साइड को बटन पट्टी बना लें और इसे ही आगे बनाते हुए रिपीट करते हुए पूरे cardigan में यूज़ कर सकते हो। तो इसे बनाने के लिए 23 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए। ये मेरा एक सेट जो है वो 23 स्टिचेस का है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है जितने भी सेट आपके होंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सेट बना लिया है। ये मेरा वन रिपीट बन चुका है। अब मैं इसे रो वन से दोबारा से रिपीट शुरू कर रही हूँ। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारी रो वन है। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ़ करें, एक उल्टा धागा पीछे करेंगे। स्लिप करें इस तरह से पर्ल वाइज एक स्टिच को, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा धागा पीछे करें, तीन सीधे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा धागा पीछे करें, पर्ल वाइज अगेन स्लिप करेंगे एक स्टिच को, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, छह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। धागा पीछे करें, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पाँच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब आप दोबारा से जब रिपीट शुरू करोगे तो यहाँ से एक उल्टे से शुरू होगा। तो जैसे हमने यहाँ पे छह उल्टे रखे हैं तो उसी तरह से इसकी सेकंड साइड में भी छह उल्टे हो जाएँगे। जब आप रिपीट शुरू करोगे, एक उल्टा स्टिच बनाओगे, तो जैसे यहाँ पे छह उल्टे हैं वैसे ही यहाँ पे छह उल्टे हो जाएँगे। तो इसलिए यहाँ पे मैंने पाँच उल्टे रखे हैं। रिपीट कीजिए एक उल्टे से और अगेन इसी तरह से सारे सेट को कंप्लीट कर ले। ये हमारी रो वन है, राइट साइड से कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे मेरे पास पाँच उल्टे हैं, उल्टे बनाए थे मैंने, तो यहाँ पे मैं इन्हें सीधा बनाऊँगी रॉन्ग साइड से। तो सिंपल है, जैसा स्टिच है उसे वैसा ही बनाऊँगी। धागा अपनी तरफ करें, चार उल्टे, धागा पीछे करके छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। धागा अपनी तरफ करूंगी, एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा और सिलाई वाले स्टिच को उल्टा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर ले। अगेन आप एक सीधा बनाने के बाद फिर से आपने यहाँ जैसे पांच सीधे हैं तो पांच सीधे आएंगे और इसी को आप रिपीट करते जाइएगा। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब ये स्लिप वाला स्टिच है, इसे स्लिप कर दें, वापस से एक सीधा स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, एक स्टिच को स्लिप करेंगे। स्लिप करने के लिए निट वाइज स्लिप करिएगा, पर्ल वाइज नहीं करेंगे। इस तरह से निट वाइज एक स्टिच स्लिप कर दें, दो सीधे, एक, दो। अब जो हमने स्लिप करा है स्टिच उसे इन दोनों स्टिचेस के ऊपर से पास कर दें इस तरह से। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, पर्ल वाइज एक स्टिच स्लिप कर दें, धागा अपनी तरफ करेंगे, छह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हमें केबल बनानी है राइट साइड को, तो आप चाहो तो दूसरी नीडल ले सकते हो या फिर इसे वैसे भी बना सकते हो। तो दो स्टिच लें और इन्हें बैक में रख लें, क्योंकि राइट साइड की केबल बनानी है तो बैक में रहेंगे स्टिच। दो सीधे बनाएं, एक, दो। अब जो हमने बैक स्टिच रखे थे उन्हें वापस ले लें और इन्हें भी सीधा बना दें, एक और दो। ये हमारी राइट साइड की केबल बन चुकी है। धागा अपनी तरफ करेंगे, अगेन पांच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर से एक उल्टे से शुरू करें और फिर रिपीट करते जाएं। ये हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे। स्लिप करूंगी पहले स्टिच को, पांच सीधे, पांच, धागा अपनी तरफ करूंगी, चार उल्टे, एक, दो, तीन और चार, धागा पीछे करें, पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक, छः। छः सीधे बनेंगे। धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, यार्न ओवर करेंगे इस तरह से धागे को गोल घुमा ले सिलाई पर से और फिर एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। अगेन रिपीट करते जाएं इसी तरह से। ये हमारी रॉन्ग साइड है। याद रखिएगा यहाँ पे आपने जो हमारे ये सेंटर में है, ये सीधे वाले स्टिचेस के बीच में यहाँ पे दो आपके स्टिचेस आएंगे उल्टे, तो यहाँ पे आपने एक यार्न ओवर जरूर करना है जिससे आपका ये स्टिच जो है वो कंप्लीट हो जाए, पूरा हो जाए। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, स्लिप करेंगे एक स्टिच पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, तीन सीधे, एक, ये यार्न ओवर करा था वो वाला स्टिच है, दो और तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और स्लिप करेंगे एक स्टिच को पर्ल वाइज इस तरह से, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार उल्टे, एक, दो, तीन और चार, धागा पीछे कर लें। अब यहाँ पे हमें केबल बनानी है दो दो स्टिचेस की, तो राइट साइड को पहले बनाएंगे केबल, तो दो स्टिच इस तरह से ले लें और इन्हें बैक में रखेंगे और पहले दो स्टिच सीधे बना लें, एक और दो। अब ये जो दो स्टिच बैक में रखे हैं इन्हें वापस ले लें और इन्हें सीधा बना दें। अब जैसे हमने ये राइट साइड को केबल बनाई है, केबल या ट्विस्ट जो भी आप कह लो, वैसे ही हमें लेफ्ट साइड को भी बनानी है। तो लेफ्ट साइड के लिए हमेशा फ्रंट में रखेंगे स्टिच को, तो दो स्टिच लें और इन्हें फ्रंट में रखें और दो स्टिच सीधे बना लें, एक और दो। अब ये जो फ्रंट में स्टिच है इन्हें वापस ले लें और इन्हें सीधा बना दें। तो एक और दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो और तीन। अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करें और रिपीट बनाते जाएं। ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, तीन सीधे, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पे आपके पास आठ उल्टे स्टिच आएंगे, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन और चार। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, एक, दो और तीन। धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। अगेन तीन सीधे से शुरू करें और रिपीट बनाते जाएँ और रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर ले। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ़ करें, एक उल्टा। स्लिप करेंगे, एक सीधे वाले स्टिच को स्लिप कर दें, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, निट वाइज एक स्टिच को स्लिप कर दें, दो सीधे बनाएँ, एक, दो, और स्लिप वाले स्टिच को इन दोनों के ऊपर से पास कर दें। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, स्लिप करेंगे एक स्टिच को इस तरह से पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और दो उल्टे, एक, दो। अगेन फिर से हमें यहाँ पे केबल बनानी है राइट साइड को, तो दो स्टिच लें और इन्हें बैक में रखें और दो स्टिच सीधे बनाएँगे, एक और दो। अब इन स्टिचेस को वापस ले लें और इन्हें सीधा बना दें, एक, दो। यार्न ओवर करेंगे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर करेंगे और दो स्टिच बनाएँगे लेफ़्ट साइड को एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच स्लिप करके वापस सिलाई में लेके दो स्टिच लेफ़्ट साइड को एक साथ बना दें। अब जैसे हमने यहाँ राइट साइड की केबल बनाई थी वैसे ही यहाँ पे लेफ़्ट साइड की केबल बनानी है। तो दो स्टिच लें और इन्हें फ्रंट में रख लें, पहले दो सीधे बनाएँ। अब इन वाले स्टिचेस जो हमने फ्रंट में रखे हैं इन्हें वापस ले लें और इन्हें भी सीधा बना दें। तो एक और दो, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा और अगेन एक उल्टे से शुरू करते हुए रिपीट बनाते जाएँ और राइट साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे। तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा पीछे करें, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और पाँच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये हमारा फर्स्ट यार्न ओवर है। जो हमारा फर्स्ट वाला यार्न ओवर है उसे आपने ऐसे ही बनाना है तो जिससे ये हमारा नेट बन जाए। लेकिन यहाँ पे हमने दो बार यार्न ओवर करा है और हमें नेट जो है वो एक बार ही चाहिए। तो जो आपका फर्स्ट वाला यार्न ओवर है उसे तो आप ऐसे ही बनाओगे जैसे हम नेट के लिए बनाते हैं।
अगेन उसके बाद एक उल्टा और ये मेरा सेकंड यार्न ओवर है। इसके लिए मुझे नेट नहीं चाहिए, मुझे इसमें इंक्रीजिंग चाहिए स्टिच की, लेकिन नेट नहीं चाहिए। सेकंड वाला यार्न ओवर जो है उसे आपने इस तरह से ट्विस्ट कर लेना है। ये देखें, इस तरह से मैंने लिया, वापस इसे सिलाई में लूंगी और इसे इस तरह से बनाऊंगी। ये मेरा स्टिच इस तरह से था, इसे मैंने इस तरह लिया सिलाई में और फिर ये वाली सिलाई को बैक लूप में इस तरह से इंसर्ट करें, इस तरह से, और इसे पर्ल वाइज बना दें। इससे हमारा स्टिच भी इंक्रीज हो जाएगा और नेट भी नहीं बनेगा। जो हमारा डिजाइन है उसके लिए हमें सिर्फ एक नेट चाहिए यहाँ सेंटर में। ये देखें, यहाँ पे एक नेट चाहिए हमें, यहाँ पे दो नेट नहीं चाहिए। तो इस तरह से ये हमारा एक नेट बन जाएगा। बाकी के स्टिच हमारे उल्टे बनने वाले हैं, तो ये वाले मेरे उल्टे स्टिच जो है मैं इन्हें उल्टा ही बनाऊंगी। धागा पीछे करें, दो सीधे, धागा अपनी तरफ करूंगी और एक उल्टा, धागा पीछे करूंगी, एक सीधा और एक उल्टा। यहाँ पे आपने यार्न ओवर करना है, तो सेंटर वाले स्टिच में यार्न ओवर कर दें इस तरह से और फिर एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा और अगेन एक सीधे से शुरू करते हुए इसी तरह रिपीट करते जाएं। याद रखिएगा जो हमारी फर्स्ट वाली नेट है उसे आपने नेट बनाना है, लेकिन जो सेकंड वाली नेट है उसे आपने सिर्फ इंक्रीज करना है, ट्विस्ट करके बनाइएगा जिससे आपकी नेट ना बने। आप चाहो तो वैसे भी बना सकते हो, कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन ये जो मेरा डिजाइन है इस तरह से आया है तो मैं इसके लिए फर्स्ट नेट ही बनाऊंगी। सेकंड वाली नेट को मैं सिर्फ इंक्रीजिंग में रखूंगी, लेकिन नेट नहीं बनाऊंगी। तो ये हमारी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, स्लिप करेंगे एक स्टिच को पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, तीन सीधे, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक स्टिच को स्लिप करेंगे पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे, तीन सीधे, एक, दो, तीन, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ। तो इस तरह से दो स्टिच लें और इन्हें दो का एक कर दें, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो सीधे, एक, दो, अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे और तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करें। जैस, जैसे कि हम इसे यहाँ से आगे दोबारा बनाएंगे तो एक उल्टे से रिपीट करें और राइट साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, बारह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। धागा पीछे करेंगे, दो सीधे, एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा और अगेन फिर से एक सीधे से रिपीट शुरू करें और रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, पर्ल वाइज एक स्टिच स्लिप करेंगे। ये हमारा निट वाला स्टिच है, इसे स्लिप कर दें, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, निट वाइज एक स्टिच को स्लिप करें, दो सीधे और स्लिप वाले स्टिच को इसके ऊपर से पास कर दें। ये जो हमारा फर्स्ट वाला सेंटर है, ये जो रो है, ये सेम बनने वाली है हर बार, तो इसे ऐसे ही बनाते जाएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, स्लिप करेंगे एक स्टिच को पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे, दो सीधे, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे और फिर दो सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और अगेन एक उल्टे से दोबारा से शुरू करेंगे और इसी तरह से रिपीट करते जाएँगे राइट साइड को। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, बारह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। दो सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। यार्न ओवर कर लें, धागा गोल घुमा लें इस तरह से और फिर एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा और अगेन एक सीधे से रिपीट शुरू करें और रॉन्ग साइड को इसी तरह कंटिन्यू बनाते जाएँ। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, पर्ल वाइज स्लिप करेंगे एक स्टिच को, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, स्लिप करेंगे एक स्टिच को पर्ल वाइज, धागा अपनी तरफ करेंगे और दो उल्टे, धागा पीछे करें, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, स्लिप करें दो स्टिच को, वापस सिलाई में लें और दो स्टिच बनाएंगे लेफ्ट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा और अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करें और इसी तरह से रिपीट करते जाएं। टर्न कर लेंगे, रॉन्ग साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, बारह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। धागा पीछे करेंगे, दो सीधे, एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा। अगेन फिर से एक सीधे से शुरू करें और रॉन्ग साइड को रिपीट करते जाएं। टर्न कर ले, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, पर्ल वाइज एक स्टिच को स्लिप करेंगे। ये हमारा जो सीधा वाला स्टिच है इसे स्लिप करना है हर बार आपने सीधी तरफ से। एक उल्टा, निट वाइज एक स्टिच को स्लिप करें, दो सीधे बनाएंगे और स्लिप वाले स्टिच को इसके ऊपर से पास कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें और पर्ल वाइज इस तरह से एक स्टिच को स्लिप कर देंगे। धागा अपनी तरफ करें, दो उल्टे। अब धागा अपनी तरफ ही रखेंगे। यहाँ पे हम केबल बनाएंगे दो सीधे और दो उल्टे की लेफ्ट साइड को। तो लेफ्ट साइड के लिए हमेशा दो स्टिच अपनी तरफ रखेंगे, तो दो स्टिच अपनी तरफ रखें और जो दो स्टिच हम बना रहे हैं इन्हें हम उल्टे में बनाएंगे। तो दो उल्टे, एक, दो, धागा पीछे कर लें और ये जो दो स्टिच हमने फ्रंट में रखे थे इन्हें हम सीधा बनाएंगे।
तो दो सीधे, एक और दो। तो इस तरह से हमने दो सीधे और दो उल्टे की केबल बना ली है। चार स्टिच बनाएँगे सीधे, एक, दो, तीन और चार। जैसे हमने यहाँ पे केबल बनाई है दो सीधे दो उल्टे की, उसी तरह से हम यहाँ पे भी केबल बनाएँगे दो सीधे दो उल्टे की, लेकिन ये जो हमारी केबल है वो राइट साइड को बनेगी, ये केबल हमारी लेफ्ट साइड को थी। तो दो स्टिच लें और उन्हें बैक में रख लें और दो सीधे बना लें, एक, दो। अब ये जो बैक में है स्टिचेस इन्हें वापस ले लें और धागा अपनी तरफ करके इन्हें उल्टा बनाएँगे। तो एक, दो। अब यहाँ पे आपके पास एक उल्टा स्टिच आएगा, इसे उल्टा बना लें और अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करते हुए रिपीट बनाते जाएँ। याद रखिएगा जो हम केबल बनाएँगे उसे हम उल, दो सीधे और दो उल्टे में बनाएँगे। टर्न कर लीजिए, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। अब यहाँ पे आपके पास ये दो स्टिच हमने केबल वाले जो थे वो भी आ जाएँगे। तो तीन सीधे, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ करूँगी। सेंटर वाले स्टिच हैं, इन्हें मैं उल्टा बनाऊँगी। तो ये आठ स्टिचेस मेरे उल्टे बनेंगे। धागा पीछे करूँगी, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। यहाँ पे यार्न ओवर करना है आपने, तो यार्न ओवर कर लें। अगेन फिर से एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। इसी तरह से अगेन फिर से रिपीट करते जाइएगा। एक सीधे से शुरू करें, यहाँ से ये वाले सीधे स्टिचेस से शुरू करें और रिपीट करते जाएँ और रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, एक स्टिच स्लिप करेंगे, फिर से एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, तीन सीधे, एक, दो और तीन, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करके एक स्टिच को स्लिप करें, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार उल्टे, एक, दो, तीन और चार। अगेन फिर से केबल बनानी है हमें, ट्विस्ट करना है दो दो स्टिचेस का, दो सीधे और दो उल्टे का। तो दो स्टिच लें और इन्हें फ्रंट में रख लें और धागा अपनी तरफ ही रखिएगा और ये जो दो स्टिच हैं ये उल्टे में बनेंगे जैसे हमने पहले बनाए थे। तो दो उल्टे, अब ये जो स्टिच आगे रखे हैं इन्हें वापस ले लें और इन्हें आप सीधा बनाइएगा। तो धागा पीछे कर दें और इन्हें दो सीधे, एक, दो। अब यहाँ पे आपके पास स्टिचेस नहीं है तो आपने इन्हें अगेन फिर से ट्विस्ट करना है। ये हमारा लेफ्ट साइड की केबल ट्विस्ट हो गई है, इसे आपने राइट साइड को करना है। तो दो स्टिच ले लें, इन्हें बैक में रखिएगा और फ्रंट से दो स्टिच सीधे बना लें, एक, दो, दो सीधे हो गए हैं तो दो स्टिच उल्टे बनेंगे। तो धागा अपनी तरफ कर ले और इन स्टिचेस को वापस ले ले सिलाई से और इन्हें हम उल्टा बनाएंगे। तो ये वाले दो स्टिच मेरे उल्टे बनेंगे, तो दो उल्टे। अब यहाँ पे आपके पास तीन उल्टे स्टिचेस आएंगे तो इन्हें भी उल्टा बना लें। अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह से नेक्स्ट बनाते जाइएगा। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को। अब यहाँ पे आ, मैंने दो स्टिच और ऐड कर दिए हैं तो पांच स्टिच मेरे हो जाएंगे सीधे। तो एक, दो, तीन, चार और पांच। धागा अपनी तरफ करूंगी, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे करें, छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। धागा अपनी तरफ करूंगी, एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। अगेन फिर से पांच सीधे से शुरू करें और इसी तरह रिपीट करते जाएं और रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, स्लिप करेंगे एक स्टिच को, धागा अपनी तरफ करें, एक उल्टा, निट वाइज एक स्टिच को स्लिप करें, दो सीधे बनाएं, एक, दो और स्लिप वाले स्टिच को इनके ऊपर से पास कर दें। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करें, स्लिप करेंगे एक स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके छह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ आपके पास सेंटर में चार स्टिचेस सीधे आ जाएंगे इस तरह से, तो इन्हें आपने राइट साइड को केबल या ट्विस्ट जैसे भी आप कह लो वो बनाएंगे। तो यहाँ से दो स्टिचेस की केबल बनेगी, तो दो स्टिच ले लें और इन्हें बैक में रख लें। दो सीधे बनाएंगे, एक, दो। अब ये बैक वाले स्टिच वापस ले लें और इन्हें भी हम सीधा बनाएँगे। तो इस बार हमने चारों स्टिचेस सीधे बनाए हैं। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पाँच उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अगेन फिर से एक उल्टे से शुरू करें और इसी तरह से रिपीट करते जाए। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा पीछे करें, पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, चार उल्टे, धागा पीछे करेंगे, छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। यार्न ओवर करेंगे, अगेन एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा और फिर एक सीधा। फिर से पाँच सीधे से शुरू करें और इसी तरह से रिपीट करते हुए रॉन्ग साइड को बनाते जाएँ। टर्न कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ये दो रिपीट जो है मेरी बन चुकी हैं। देखें ये कुछ इस तरह से बन के आया है, ये फ्रंट है और ये बैक साइड से इस तरह से बन के आएगा। तो यहाँ पे ये हमारा डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो चुका है। यही अगेन रो वन से रिपीट होता जाएगा। तो डिज़ाइन कैसा लगा मैसेज कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा। और रो वन से ये हम अगेन डिज़ाइन को फिर से रिपीट बनाना शुरू करेंगे। तो सिंपल है, रो वन बनेगी हमारी यहाँ पे। एक बार देख लें फिर से, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक उल्टा, एक स्टिच स्लिप करेंगे, अगेन एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो, तीन, एक उल्टा, एक स्टिच स्लिप करेंगे पर्ल वाइज, छह उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच उल्टे और अगेन फिर एक उल्टे से रिपीट करते हुए आगे नेक्स्ट बनाते जाएँगे। तो इसी तरह से आपने इसे बनाते जाना है। ये हमारी रो वन है, दोबारा से रिपीट पैटर्न शुरू हो गया है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा। Thank you.